जब भी कोई जीव संसार में आता है, उसकी तीन काया होती हैं, यानि बुद्ध ने उसे तरिकाई कहा है, इसको दूसरे सरल शब्दों में स्थूल यानि जिसे आँखों से देखा जा सकता है, सुक्स्यम जिसे हम स्थूल आँखों से तो नहीं देख सकते, मगर हम अनुभव करते हैं, और तीसरा कारण सरीर, जिसको हम साधारनत्य अनुभव भी नहीं कर पाते हैं, इसी को बुद्ध ने तरिकाई कहा है, कि कोई भी चेतना तीन रूप में महसूस हो सकती है, महायान की सिक्ष्याओं के अनुसार, बुद्ध जो परमसत्ता के साथ एकात्म है, यानि इस परकार है, पहला धर्मकाई, यानि ऐसी काया जो धर्म है, यानि शाशवत है, जिसको बुद्ध कहते हैं, धर्म आपका सोभाव है, जो शाशवत है और आपके शरीर के अंदर है, बिराजमान है, और संपून स्थूल काया में रचा बसा है, यह धर्मकाई यानि यह जो रूप है इसको साधारनतिया हम अनुभव ही नहीं कर पाते एहसास ही नहीं कर पाते जबकि असल में हम यही है हाँ इतना सबका अनुभव है कि कोई शरीर गीरा निस्परान हुआ उसमें से कुछ चला गया जिस वज़े से वह चलाईमान था मगर वह अब नहीं है लेकिन हमें पता नहीं कि वह कहा गया दूसरा संभोक काई है यानि एक ऐसी आनंद रूप शरीर जो स्वर्गों अथ्वदिप्पी लोकों में प्रकड होता है अथ्वा आंतरिक साध्यना द्वारा अपने अंतर में देखा जा सकता है जिसको हम शुक्ष्यम शरीर कहते हैं तीसरा निर्मान काई जैसा की नाम से ही स्पस्ट है यह निर्मान की जाती है यानि प्रकड रूप में होती है स्थूल रूप में होती है जिसको हम इन आँखों से देखते है इस शरीर के माध्यम से ही बुद्ध यानि वो धर्म वो साश्वत्ता जो प्रकट रूप में दिखाई देती है ताकि वो चेतन प्राणियों को मुक्ति का मार्ग पर सस्त कर सके यानि एहसास करा सके कि यह शरीर मात्र स्थूल शरीर ही नहीं है इसके अंदर दो शरीर और है या दो कबर और है जब भी कोई साधनापत से गुजरता है समाधी और निर्वान से गुजरता है तब उसे अपने तीनों शरीर क्रमस दिखाई देते हैं महसूस होते हैं वह क्रमस अपने तीनों स्वरूपों को नीचे से उपर की और देखता है उसको स्थूल, शुक्ष्यम और कारण कहले या उसको निर्मानकाई यानि देहरूप, स्थूल रूप, संभोककाई यानि सुक्ष्यम रूप, आनन्द रूप और तीसरा धर्मकाई यानि बुद्धकाया, सुद्धकाया कहले लेकिन हमें जो संसार में रूप दिखता है या स्थूल है निर्मानकाई है जिसको हम आदमी और और औरत के मैथूंचरिय से या कहनर और मादा के सहवास से बनते हुए देखते हैं यह शरीर जितना स्थूल है यानि आँखों से दिखाई देता है मगर यह जड़ है इसकी जड़ता का निस्प्राण का अनुभव हमको साधारनतिय तब होता है जब हम किसी का मृतक शरीर देखते हैं यह हम सब क्या अनुभव में है हमने मरीवी किटी देखी है हमने मरा हुआ पेड देखा है हमने मरा हुआ जीव जन्तु देखा है हमने मरा हुआ जानुवर देखा है और हमने मरा हुआ आदमी भी देखा है जिसमें अब कोई जीवन नहीं शरीर वैसा ही है कभी मृतक आदमी को ध्यान से देखे तभी बुद्ध कहते थे जब तक हम मृतक को सम्यक द्रश्टी से प्रज्या से नहीं देख लेते हमें कभी उस जीवन का एहसास नहीं हो सकता जो इस शरीर के बाद भी होगा लेकिन हम तो मानते हैं कि कोई मर गया लेकिन बुद्ध कहते हैं तुमने अभी ध्यान से नहीं देखा अगर देखा हो तो एक मृतक को देखने के बाद भी कोई इतना मधहोश प्रमात से भरा हुआ संसार में तरश्णा में लिप्त मैं और मेरा की हुंकार कैसे भर सकता है उसको कैसे नहीं पता हो सकता कि वो मरण धंबा नहीं वो कैसे अपने को शरीर मान सकता है वो कैसे कोई भी वहकरत्य कर सकता है जो दूसरे को पीडा, दुख और कश्ट देते है वो कैसे इस माया के संसार में भाग रहा हो सकता है वो कैसे संग रह कर सकता है वो कैसे इस संसार को नित्य मान सकता है वो कैसे यह मान सकता है कि वो कभी भी किसी भी पल इस संसार से चला जाएगा यह मानने में उसको तकलीप होती है इस स्तूल शरीर को छोड़ जाएगा और कैसे कोई यहां एहंकार, लोब, कुरोध, तरस्वना और मुह में फस सकता है लेकिन हकीकत क्या है? हमारा अब तक का अनुभव क्या है? हमें कुछ नहीं पता, हमारा कोई अनुभव नहीं आँखों से मौत देखने के बाद भी, हम यहीं मानते हैं, कि यह हम मेरे लिए नहीं है घर में मा को मरते हुए देखा, बाप को मरते हुए देखा, सगे संबंदियों को, पासपडोसियों को देखा मगर फिर भी यही भ्रम और आँखों में अन्धिरा आ जाता है कि यहां तो मेरी लिए नहीं है जब होगा तब देखेंगे सोचो तब कौन देखेगा यही बेहोशी यही मधोशी है एक शरावी की तरह मधोशी कि रोड में पीकर पड़ा है मगर सोचता है कि उसने बड़ा काम कर लिया वो अपने घर में पड़ा है और पीकर रोड में इरा है नाले में पड़ा है और कोई उसे उठाए सहारा दे तो उसको जटकता है गालियां देता है यही ब्रमाद है और यही जीवन मिलने का दुर्भाग्य है जिसमें धर्म का पता ही नहीं चलता शाश्वत्ता का पता ही नहीं चलता और यहाँ पता ही नहीं चलता कि इस शरीर में ही कुछ ऐसा भी था जो जीवन और मरन से उपर था जो शरीर को छोड़ गया और हम उसको देख नहीं पाए महसूस नहीं कर पाए और हमारा यह थोड़े समय का जीवन बरबाद चला गया हम उसको नहीं खोश पाए और यह एक आउसर था अपने अंदर उस धर्म तक पहुचने का अपने को मरन धम्मा से उपर देखने का और यह समस्त संसार अनित्य है मरन धर्मा है एक दिन है और एक दिन नहीं हो जाएगा सब बिट जाएगा यह जब पीड उगा है एक दिन गिर जाएगा मर जाएगा यह नहीं जान पाएगा कि मैं शरीर में रहता हूँ मैं शरीर नहीं हूँ यह जानवर यह पक्षी आज आकास में उडान भरता है कल गिर जाएगा जमीन पर पड़े हुए होंगे मगर यह नहीं समझ पाएंगे कि मैं मरणधर्मा नहीं हूँ क्यों? क्योंकि इनके अंदर सोचने समझने की शक्ती नहीं इनके अंदर यह ताकत नहीं कि कोई ऐसा बुद्ध पुरुष जो निर्मानकाई में आता है और धर्मकाई को जानता है और इन पेडों से कहेगा कि आओ तुम है मैं बताता हूँ कि तुम धर्मकाई हो मरणधमा नहीं पकसी और जानवरों को नहीं समझा सकता क्योंकि वो समझ नहीं सकते उनके पास वो समझ शक्ती नहीं मगर मनुष्य के अंदर समझ शक्ती है इसलिए यवो मनुष्य को सरस्टी का सर्वत्तम जीव कहते है इसमें पूर्णता की संभाव नाए है मगर जब कोई बुद्ध अपने तीनों रूपों में प्रज्वलित होता है प्रकट होता है और बताना चाहता है तो मनुष्य उसकी बातों पर हसता है उसको कहता है दिखाओ कहा है संभोक काई कहा है धर्म काई हमें तो नहीं पता चल रही कहा है क्यों नहीं पता चल रहा है क्योंकि हमारी दोड बाहर पदार्थ को देखनी की है इन स्तूल आँखों से बाहर को दिखता है बाहर पदार्थ है और जो अपनी तरफ खींचता है हम अट्रेक्ट करता है हम उसकी तरफ खींचे चले जाते हैं अब थोड़ा विचार करते हैं और एक मुख्य प्रश्ण पराते हैं कि जब हम बाहर को देख रहे हैं तो जब सब हमारे ही अंदर है तो हमें गाइट क्यों नहीं करता हमें रोकता क्यों नहीं जिस तरह ये स्तूल आँख बाहर को देखती है उसी तरह जब ये आँख अंदर को बलटती है तो अंदर शरीर की दरफ देखती है अंदर शरीर का मतलब दोनों आखों के बीच में पीछे की दर्ब देखती है जिसको थर्ड आई गएते हैं और यह तीसरी आख है जो अंदर समभोग काई और फिर धर्म काई कानुभो करती है इसलिए जो यह सोचते हैं कि उनको क्यों नहीं दिख रहा है उनको यह बात समझ में आ गई होगी और यह भी समझ में आ गया होगा कि उस तीसरी आख से देखने के लिए अंदर की तरफ यात्रा करनी होगी इसलिए सभी बुद्ध गुरुसों ने जमीन पर आकर हमें ध्यान करने की विधी बताई अपने अंदर की तरफ देखने का मेथड बताया अब समझते हैं कि फिर बाहर कौन देख रहा है और अंदर कौन देख रहा है स्थूल शरीर जब भी चलाई मान होता है गती विधी करता है तो स्थूल को बाहर की तरफ देख कर करता है और अपने ही जैसे स्थूल से अट्रेक्ट होता है पक्षी हैं जानुवर हैं पेड़ पौधे हैं जीव जन्तु हैं उनकी अपनी कैटिगरी है जिसको विज्ञान ने और धर्म के जानकारों ने क्लासिफाई किया उसको तीन प्रकार से मोटा मोटा विवाजित किया गया है कि एक वह जीव जो पानी में रहते हैं एक वह जीव जो धर्ती पर रहते हैं और एक वह जीव जो आकाश में रहते हैं इसी को और विवाजित कर सकते हैं कि कुछ जीव हैं जो पानी और धर्ती और आकास तीनों में रहते हैं, कुछ हैं जो दोनों में रहते हैं, कुछ हैं जो एक में ही रहते हैं, इन स्थूल जीवों की अपने सेत्र में संगती होती है और बिसंगती भी होती है जीवन के लिए हर जीव दूसरे जीव पर आसरित है इसलिए वो अपनी संगती के हिसाब से अपना भोजन लेता है जिस तरह शेर मांस खाता है उसी तरह पक्षी, कीडे, मकोडे वो अपने से निर्बल जीवों को मारते हैं, खाते हैं यह हम सब अपने इस तूल आँखों से देख रहे हैं, इस भी भाजन को तो साइन्स ने इस पर रिसर्च करके हमें सारा पदार्थ का ग्यान यानि जो देखा जा सकता है, वो दे दिया और जो नहीं देखा जा सकता, मगर महसूस होता है वो भी बताया, जैसे पानी में बिजली है, जैसे एटम की खोज है आदी लेकिन बुद्ध पुरुष कहते हैं, एक और यात्रा है, खोज है जो अंदर की तरफ होती है, वो खोज कोई कबूतर नहीं कर सकता और नहीं कोई जानूर कर सकता है, और नहीं कोई पेड कर सकता है, और नहीं विज्ञान या खोज सिर्फ मनुष्छी की स्थूल शरीर से ही की जा सकती है जबकि सभी जीवों में वो तीनों काया हैं, मगर उनका अनुफ़व उनको नहीं हो सकता और यही कारण है कि सभी ज्यानियों ने एक स्वर से एक मत से इस धर्ती पर आकर हमें यह बताया कि मनुष्य का सरीर सबसे अधिक मुल्यवान है और इसको पाना कहें बड़े ही सौभाग्य की बात है जो क्योंकि इसके जरिये हम अपने अंदर की यात्रा कर सकते हैं अपने अंदर उस विराट संभोकाई की तरफ और धर्मकाई की तरफ बढ़ सकते हैं उसको महसूस कर सकते हैं आज हम इस बात को यहीं समाप्त करते हैं क्योंकि अब हमें बहुत से सारी चीज़े क्लियर हो गई हैं और यह भी बात स्पस्ट हो गई है कि दो तरह की यात्रा है एक संसार की तरफ बाहर पदार्थ की तरफ और एक बुद्ध पुरसों के दवारा बताई गई यात्रा जो अपने ही शरीर के अंदर की दरफ करनी होती है अब हम मनुष्य के जीवन की इन दो यात्राओं का डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे कि मनुष्य बाहर की यात्रा क्यों करता है और अंदर की यात्रा क्यों नहीं करता या अंदर की यात्रा करता है बाहर की यात्रा क्यों नहीं करता और हम यह स्पस्ट कर चुगे हैं कि मनुष्री के अत्रिक्त कोई भी जीव अंदर की यात्रा नहीं कर सकता